हलो फ्रेंड, स्वागत है आपका GPS गेच्वे में इस वीडियो में हम डिजिटल ट्राकिंग मुबाइल अप्लिकेशन के अंदर यूजर मानेजमेंट आप्शन के बारे में बात करेंगे सबसे पहले आपको अपने मुबाइल में प्ले स्टोर से बिजिटल ट्राकिंग अप्लिकेशन को इंस्टॉल करना होगा इंस्टॉल करने के बाद आपको इस अप्लिकेशन को ओपन करना होगा और इसमें लॉग इन करना होगा लॉग इन करने के बाद आपको डैश्बोर्ट कुछ इस तरह से नजर आएगा स्क्रीन के निचले हिस्से पर अब आप एक option देख सकते हैं user का जब आप इस option पर click करते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर वो सब users देख सकते हैं जो इस account में add किये गए हैं उनकी detail के साथ सबसे पहले आप screen पर यहां उपर एक search का option देख सकते हैं यहां पर आप user को उसके नाम से search कर सकते हैं यहां पर एक setting का option हर user के साथ दिया गया है जब आप इस पर click करते हैं तो आप user के वो सभी रोल्स देख सकते हैं जो उसे assign किये गए हैं इस से आप यह भी देख सकते हैं वो सारे रोल्स जो यूजर को असाइन नहीं किये गए हैं यहां पर बहुत सारे रोल्स हैं जिससे आप चूस कर सकते हैं जैसे की main dashboard, tracking dashboard, list dashboard, history view, replay, stop resume, devices, POI, इत्यादी आप इन्हें check या uncheck करके user को रोल्स दे भी सकते हैं और रोल्स हटा भी सकते हैं एक बार जब आप check और uncheck करना खतम करेंगे तो आपको submit पर click करना होगा ताकि जो जो बदलाव आपने यहां किये हैं वो सब save हो जाएं तो चलिए अब वापस आते हैं यहां पर आप एक reference ID देख सकते हैं और उसका type ही यहां लिखा हुआ है आप यह भी देख सकते हैं कि यह user है या admin है इसके नीचे इस user का नाम भी लिखा हुआ है और उसके पास कितने वाहन हैं वो भी लिखे हुए हैं इसी के साथ user का ID, उसका email address और mobile number भी यहां लिखा हुआ है अब आप सीधे हाथ पर यहां तीन dots भी देख सकते हैं जब आप उन पर click करते हैं तो आपको कुछ इस तरह की screen नजर आएगी यहां पर आप view पर click करेंगे click करते ही आपको जो जानकारी नजर आएगी वो है profile, company, password अब आप यहां screen के नीचे deactivate का option भी देख सकते हैं माल लीजिए user ने payment पूरी नहीं की या किसी भी वज़ा से उसकी services को रोकना पड़ेगा या hold पर डालना पड़ेगा ताकि user अपना account access ना कर सके तो उस situation में user का account आप यहां से deactivate कर सकते हैं इसी के साथ एक car का icon यहां बना हुआ है यहां से आपको पता चलता है कि इस user के पास कितने वाहन है यहां पर आप IMEI number, mobile number और vehicle का type भी देख सकते हैं अगर आप एक user के account से किसी वाहन को remove करना चाहते हैं या आपने गलती से किसी वाहन को इस user के account में डाल दिया है तो आप उसे यहां से unassign कर सकते हैं अगला tab है जिसकी मदद से आप एक user के account में किसी वाहन को assign कर सकते हैं अब वापस आते हैं यहां पर जो अगला option दिया गया है वो है login का इस option की मदद से आप एक user के account में login कर सकते हैं उसके नीचे जो option है वो है edit का इस option की मदद से आप user की सारी जानकारी edit कर सकते हैं जैसे कि उसका username, password, country, state, city, email, address, इत्यादी अगर आप इस user का account किसी भी वज़ा से delete करना चाहते हैं तो आप उसे इस icon की मदद से कर सकते हैं तो ये था हमारा आज का वीडियो ऐसी ही और जानकारीयों के साथ हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो क्रपिया वीडियो को लाइक और शेर करें और हमारे चैनल जीपेस केपे को सब्सक्राइब करें Thank you for watching